नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ, आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं हूँ आपकी हिंदी की अध्यापिका, और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का ICT Virtual Classroom में. और आज हम यहाँ परेकतित हुए हैं पढ़ने के लिए Class 10 की हिंदी. Class 10 की हिंदी में हम पढ़ रहे थे आपकी जो आपकी कृतिका जो पाठेपुसिका है उसका चैप्टर साना साना हाथ जोड़ी और जिसकी लेखिका है मधू कांकरिया जी. और मधू कांकरिया जी ने इस चैप्टर को अपने यात्रा वृतांत के रूप में लिखा है. यानि कि जब वो सिक्किम की यात्रा पर गई थी, गैंक्टोक की यात्रा पर गई थी और महां से हिमाले दर्शन के लिए वो गई थी. तो उस पूरी यात्रा का वर्णन उन्होंने अपने इस पार्ट में दिया है. तो जो हमारा पिछला सेशन था बहुत ही ज्यादा इंटरस्टिंग था, बहुत ही ज्यादा आनंद दायक था, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण था. आपने अगर आप क्लास में एवलेबल होंगे तो आपको चीजे समझ में आई होंगी कि कि इस तरह से उन्होंने एक एक पल को वहाँ पर अपने अंदर ग्रहन किया एक जो चीज उन्होंने वहाँ पर अनुभाव की उसको कैसे उन्होंने अपने अंदर समाहित किया जो प्रक प्रकति की जो हर्याली थी प्रकति में जो जहरने थे बादल थे वो सारी चीजें उन्हें कैसे वो अंदर से बहुत ज्यादा आनंद की प्राप्ति उन्हें हो रही थी तो आज भी हम इसी चैप्टर को कंटीनिव करेंगे चलेंगे स्मार्ट बोड की तरफ सभी बच्चे ध् पढ़ेंगे तो हमारा जो पिछला सेशन था उससेशन में हमने मदھu कांकडिया जी ड्वारा लखे इस यात्रा व bashांग का काफी जो पारट था वो हम परउच चुके थे तो यहां पर मद identificान कर या जी ने जो अपनी शिरुबात की थी उसमें उन्होंने बताया कि किस सरहै उ यहां पर उन्हें बहुत ही ज्यादा सुन्दर तरीके से जो आकाश की जो चाया थी वो दिखाई पड़ी यानि कि वो वहां पर जो लाइटिंग थी जो उनकी स्ट्रीट लाइट थी वो इस सरह की प्रतीत हो रही थी जैसे जैसे एक जालर सी बनी हो गुच्छे की रोशनियो की एक जालर सी बनी हो और एक बहुत ही मैतुपूर्ण प्रशन जो मैंने आपको यहां पर बताया था कि गैंग्टों को मेहनत कश बादशाहों का शहर क्यूं कहा जाता है तो यहां पर इसका उतर भी हमने देखा था कि बादशाहों का वह शहर था जिसका सब कुछ सुन्द तथा अर्थ हीन था मैं मेरी चेतना मेरा आस पास मेरे भीतर बाहर सब सुन्य था यानि कि वो जो सुन्दरता थी वो जो सुन्दरता भरी जो रोशनी थी वो लेखिका को बहुत ही जादा आनंद प्रदान कर रही थी बहुत ही जादा सुख उन्हें दे रही थी तो इस तर जो यहां पर यूम थांग के लिए उन्होंने बताया था कि ऐसी जगह जो बहुत ही ज़्यादा पहाडों से घिरी हो और उन्हा लेका आख खुलने पर जब मैं बालकनी की तरफ भागी और यहां पर मुझे लोगोंने बताया था कि मौसम अगर सास हो तो बालकनी से भी जो कं केल के बादलों से धका हुआ था और पिछले वर्ष की ही की ही तरह इस बार भी बादलों के कपाट धाकुर जी के कपाट की तरह बंद ही रहे थे और बहुत ही उन्हाने एक महतुपुन बात यहां पर बताई कि बरहाल जबुग गैंग टॉक से 149 किलोमेटर की दूरी यू कि थी वो हिमाले की गहनतम घाटियां और फूलों से लदी वादियां वहाँ पर थी और उन्हाने कहा जगह जगह पर दर्राइए पाइन और धूपी के खूपसूरत नुकीले पेड़ों का जाईजा लेते हुए जब वो उस रास्ते पर आगे बढ़ने लगे तो एक जगह दिखाई दी और एक कतार में लगी हुई सफेद सफेद बौध पताकाएं और इसमें उन्होंने एक वर्णन अपने ड्राइवर कम गाइड का भी किया था यानि कि जिस जीप में वो जा रहे थे उसमें एक जो उनका ड्राइवर था वो जितन नाम का जो वो गाइड भी था उनका यानि की चीज़ें को बताने वाला समझाने वाला भी था और उन्होंने बहाँ पर एक बहुत ही मेहतुपून चीज़ बताई थी कि यहाँ पर बौध पताकाएं लगी हुई थी और सफेद रंकी तो यह जाद तर जब किसी बौध बौधिष्ट की जब मृत्य हो जा या कोई नया काम किया जाता है नये काम की शिर्वात की जाती है तो उस समय भी इस तरह कि बौध पताकाएं लगाई जाती है लेकिन वो हमेशा रंगीन होती है तो इस पर भी आपका प्रश्न बन सकता है देखिए वाइट पताकाएं कब लगाई जाती है वाइट पताकाए लगाई जाती है जबकि किसी बुधिष्ट की मृत्यू होती है उस समय पर सफेद पताकाएं लगाई जाती है और रंगीन पताकाएं नए काम की शुरुवात के समय पर लगाई जाती है और अब वो कहती है हिचको लेखाते हुए हमारी जीप थोड़ा और आगे बड़ी और अपनी लुभावनी हसी भी खेरते हुई जिते इन बताने लगा इस जगय का नाम कभी लॉंग स्टॉक है और यह गाईड फिल्म की शुटिंग यहाँ पर हुई थी और तिबबत के चीज के बसमन यानि कि यहाँ पर जो स्थानिय जातिया थी दो उन लेपसा और भूटिय इन दो जातियों के बीच पर यहाँ पर जो जगड़े चल रहे थे तो उसके बाद यहाँ पर शांती वारता हुई थी और यह शांती की शुरुवात का अस्थल था तो इसलिए वहाँ पर उन्हां ने कहा कि इस जगय को इस चीज के वज़े से जाना जाता है और एक और ची है और इसे प्रेयर वील कहते है और इसको घुमाने से सारे पाप धूल जाते हैं तो यहाँ पर लेखी का कहते हैं कि आज के समय में भी चाहे मैदान हो चाहे पहाड हो तमाम वैज्ञानिक प्रगर्तियों के बावजूद भी हमारे देश की जो आत्मा है वो एक जैसी है या कलपनाए सब एक जैसी है और यही हमारे देश को बनाता है अनेकता में एकता का एक महान उदाहरण तो इसी तरह अब वो कहते हैं कि रफ्ता रफ्ता यानि कि धीरे धीरे उचाईयों की तरफ बढ़ने लगी और धीरे धीरे जो लोग थे बाजार थे बस्तियां थी वो सब अब पीछे चूटने लगे और जो समान का काटून धोते जो बहादुर नेपाली थे वो भी अब धीरे धीरे ओजल होते गए अब घर जो है वो इन पहाड की जो वादियां थी पहाड जो थे उन पर ऐसे जैसे ताश के पत्तों के घर होते हैं ऐसे छोटे-छोटे अपने विराट रूप और वहभव के साथ हमारे सामने आने वाले थे और ना जाने कितने दर्शुकों और यात्रियों और तेठा टनियों करने वाला जो हमाले था यह अब पल पल परिवर्थित हो रहा था यनके हमारे और नजदीक आ रहा था और देखते देखते वो कहते हैं संक्रे वीरान रास्ते जलेवी की तरह अब ये घुमावदार होने लगे थे हिमाले अब बड़ा बड़ा होते होते विशाल काय हो गया था और घटाएं अब गहराती पाताल नापने लगी थी यनके ऐसा लग रहा था मानो हम आकाश में पहुँच गए हैं बादलों ने धर्ती को छूलिया है और वादिया जो है वो चौडी हो गई और बीच बीच में करिशमे की तरह रंग बिरंगे फूल शिदद से मुस्कुराने लगे और भीमकाय परवतों के बीच घाटियों के उपर बने संक्रे कच्चे पक्ते रास्तों से गुजरते तो यूँ लग रहा था जैसे हम किसी सगन हर्याली वाली गुफा के बीच हिचको लेखाते निकल रहे हों और एक ये द्रिश जो है लेखिका ने या आपर अपने पाठ में प्रदर्शित किया है हमारे लिए तो आगे बताती है इस बिखरी असीम जो सुंदर्ता है इस सुंदर्ता को का प्रभाव सभी सैलानियों के मन पर प्रभाव पढ़ा और वो गाने लगे सुहाना सफर और ये मौसम हसी और वो कहती है लेकिन मैं शांत थी वो क्यों शांत थी उन्होंने इस पूरा जो आप इ इसको रिवाइस करेंगे तो आपने घर पर ये चैप्टर दुबारा रिवाइस किया होगा तो आपको पता चल जाएगा कि उन बहुत सारे लोग जब इस प्रकरती में इस प्रकरती का आनंद बिल्कुल अलग तरीके से ले रहे थे तो उस समय पर लेखी का प्रकरती को अपन अंदर समेटने में लगी हुई थी यानि कि वो एक एक चीज को जी भरकर देख लेना चाती थी एक एक चीज को जी भरकर महसूस कर लेना चाती थी और वो अपने जो सांसे हैं अपनी जो धड़कने हैं उनको उस प्रकरती से जोड़ना चाती थी तो यहाँ पर वो कहती है क कि मैं इस जरने का जो संगीत वहाँ पर चल रहा था उसी का जो संगीत है वो आत्मा के संगीत के साथ ही मैं सुनने लगी और थोड़ी दिर बाद ही बहती जलधारा में पाउंड डुबोया तो ऐसा हुआ जैसे मानों मैं अंदर तक भीग गई हूँ यानि कि उनका जो मन है व बहुत ही ज्यादा कोमल हो गया और फिर जब वहां से जो उनका गाइड है उसने कहा कि जितेन उसने कहा कि उनको जब वो इस तरह के प्रकृति के सौंदर्य में डूबी हुई थी प्रकृति के सौंदर्य में खोई हुई थी तो जितेन ने उन्हें बहुत ही जोर से पुका मनी सी होकर उठी और उन्हाने देखा कि कहीं चटक हारे रंग का मोटा कालीन ओडे तो कहीं हलका पीला पन लिए कहीं पलसर उखडी दिवारों की तरह पत्रीला और देखते ही देखते सारा परिद्रिश छू मंतर हो गया जैसे किसी ने जादू की छड़ी घुमा दी हो और इ और वो कहती है कि धीरे धीरे सब धुंद की चादर थोड़ा सा जब छटी तो वहाँ पनना तो पहार थे दो विपरिफ दिशाओं में चाया पहार थे और थोड़ी देर बाद ही वो चाया पहार अपने स्रिष्टम रूप में मेरे सामने थे और उनको लग रहा उने वो कहती है जब मैंने चारों और गर्दन घुमाई जब मैंने चारों और गर्दन घुमाई तो ऐसा लगा जैसे मैं किसी खूपसूरत जननत में हूँ जहां पर परवत जहने, फूलों की घाटिया, वादियों के दुरलब नजा रहे है और वहीं कहीं ज़जने नीचे वेख से बहती तिस्पान अधी सामने उठती धुंद उपर मत्राते आवरा बादल मंदिम मंदिम हवा और हिलोरे लेते प्रियुत्वा के रूडे डोड के फुल और सब अपनी अपनी लैतान और प्रवाह में बहते हुए चैरवेती चैरवेती और समय के इस प्रवाह में तिनके इसा बहता हमारा वजूद और अब यहां पर लेकिका कहती है अभी तक हमने जो भी पढ़ा यह हमारे पिछले सेशन का रिवीजन था अगर पिछले सेशन में किसी बच्चे ने क्लास अटेंड वो नहीं कर पाया है तो यह हम चैप्टर पढ़ रहे हैं साना साना हाथ जोड़ी जिसके लिखिका है मधु कंकडिया जी और मधु कंकडिया जी ने अपना एक यात्रा वरतांत यहां पर लिखा है बहुत ही प्यारा यात्रा वरतांत है और साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा महत्वपून भी है तो आज का हम जो अपना से इस कदर एकात्मक हो रहा था कि भीतर बाहर की रेखा मिट गई थी, आत्मा की सारी खिड़कियां खुलने लगी थी, मैं सच मुच इश्वर के निकट थी, सुभे सीखी प्रार्थना फिर होटों को छुने लगी, साना साना हाथ जोडी कि तभी भे अतिंद्रिय संसार खंड हो गया, वह भाव, महाभाव, सूखी तहनी सा तूट गया, तो यह वो कैसा पहार था, वो बर्फ का पहार था, तो वो कहते हैं, तभी अतिंद्रिय संसार खंड हो गया, और महाभाव जो था, वो सूखी तहनी की तरह तूट गया, और दरसल मंत्र मुग्द सी मैं, त अचानक पाउं पर ब्रेक सी लगी जैसे समाधिस्त भाव में निर्ट करती किसी आत्मलीन नित्यांगना के नुपुर अचानक तूट गए हूं। अचानक पाउं पर ब्रेक सी लगी जैसे समाधिस्त भाव में नित्यांगना के नुपुर अचानक पाउं। यानि कि बोड, रोड, और्गनाइजेशन के एक करमचारी से मैंने पूछा यह क्या हो रहा है। तो यहाँ पर क्योंकि अभी तक वो इस प्रकृति का आनन्द लेने में मुग्ज थी, इस प्रकृति का आनन्द ले रही थी, लेकिन अभी एक अचानक से एक नया ही दृश्य उनको वहाँ पर दिखाई दिया, कि इस स्वर्गी ये सुंदर ये, यानि कि जितना स्वर्ग सुंदर होता है, उतना ही सुंदर ये नजारा यहाँ पर था, नदी थी, फूल थे, बहुत ही सुंदर वादियां थी, जहरने थे, और इसी बीच थी भूख, मौत और दैन्य और जिंदा रहने की ये जंग, जो उन महिलाओं में दिखाई दे रही थी, मातरत और स्रम शाधना के साथ साथ, फिर वो कहती है, कि वहीं पर खड़े बियारों, यानि कि बोर्ड रोड और्गनाइजेशन के एक करमचारी से मैंने पूछा, कि यह क्या हो रहा है, तो उसने उसने चुहलवाजी के अंदाज मे बताया, जिन रास्तों से गुजरते हुए आप हिम शिकरों से टकर लेने जा रही है, उन्ही रास्तों को ये पहाड़ने चौड़ा बना रही है, यानि कि जो वहाँ पर महिलाएं थी, वो कामगार महिलाएं थी, जो उन रास्तों के चौड़ी करन का काम करने के लिए, उन पत्थरों को वो ना तोल कर, काट कर, तोल कर बढ़ा कर रही थी, रोड को चोड़ा करने के लिए वो उस लायक बना रही थी, बढ़ा खतरनाक होगा यह कार्य, मेरे मुझ से कस्मात निकला, वे संजीदा हो गया और कहने लगा, पिछले महीने तो एक की जान भी चली गई थी बड़ा दुसाध्यकार्य है, पहाडों पर रास्ता बनाना, पहले डाइनामाइट से चटानों को उड़ा दिया जाता है, और फिर बड़े बड़े पत्थरों को तोड़ मोड कर एक आकार के छोटे पत्थरों में बदला जाता है, और फिर बड़े से जाले में उन्हें लं पिथोराखंड है वो भी पहाडी और दुर्गम छेत्रों से भरा हुआ है तो यहां पर भी आप देखते होंगे कि आप देखते हैं पिथोरागड, अल्मोडा, बागेश्वर, टीहरी, पौडी, चमोली तो यहां पर बहुत सारे ऐसे जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं जो पूर रूप से पहाडी चेत्रों से भरे हुए है तो कई बार आपने देखा होगा कि यहां पर भी इस तरह की आपदाएं आ जाती हैं इस तरह की परेशानिया हो जाती हैं कि जिसमें कई लोगों को जान माल से हाथ दोना पड़ता है तो बहुत ही ज्यादा मेहनत का काम होता है प सिक्किम सरकार का बोड लगा था जिस पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था आप ताज्युक करेंगे इन रास्तों को बनाने में लोगों ने मौत को जुटलाया है तो ये था एक सिक्किम सरकार का बोड वहाँ पर लगा था कि जो यात्री गण बहार से आएं उन्हें भी पता चले इस रोड को बनाने वाले लोगों की महनत इस रोड को बनाने वाले काम इस रोड को बनाने वालों की लगन और उनका उनकी जो मजबूरी है यानि कि एवर वंडेड वू डिफाइड डेथ टू बिल्ड दीज रोड यानि कि आप ताजूप करेंगे कि इन रास्तों को बनाने में लोगों ने मौत को जुटलाया है एक आएक मेरा मानसिक चैनल बदला और पीछे घूम गया मन पीछे घूम गया मन पीछे घूम गया इसी प्रकार एक बार पलामू और गुमला के जंगलों में देखा था पीट पर बच्चे को कपड़े से बांध कर पत्तों की तलाश में वन वन डोलती आदिवासी युवतियां पहाड का जो जीवन है वो बहुत ही ज्यादा कठिन होता है पहाड पर लोग सर्दी और ठंड किसको जेलते हुए अपने जीवन को किस तरह से व्यापन करते हैं अपना जीवन किस तरह से बिताते हैं साथ में अपने जो अपने काम से वो किस तरह से अपनी मेहनत से वो किस तरह से अपना पेट पालते हैं वो यहाँ पर बताया गया है उन आदिवासी युवतियों के जो पाउं है वो फूले हुए और और इन पत्थोनों के पहाड़नों के हाथ में पड़े ठाठे तो यहां पर देखिए इस तरह से वहां पर रोड का निर्मान किया जाता है आप देखिए इस तरह से पत्थरों को यहां पर लगाया गया है बिल्कुल तरीके से साइजिंग बिल्कुल उनको एक तरीके से तोड़ कर छोटे आकार में बदला गया है और उनको इस तरह से यहा लगाई जाती है इस तरह से पानी को पानी का जो रास्ता होता है या या रोड जो होती है उसको व्यवस्थित किया जाता है पहाऑडों पर तो यहां पर लेखिका कहती है कि जो पत्ते ढूंटी जो महिलाए थी जिन्नोंने अपने बच्चों को पीट पर लाज रखा था तो उनके पाउं फूले हुए थे जो उनकी महनत को बता रहे थे और यहां पर पत्थर तोड़ती यह जो पहाडने है इनके हाथ में जो यह पड़े हैं यह एक ही कहानी कह रहे है और वो कहानी क्या है वो कहानी है आम जिदगियों की कहानी हर जगह एक सी है आम जिंदगियों की कहानी जो है वो हर जगह एक ही है कि सारी मलाई एक तरफ सारे आसू आभाव यातना और बंचना एक तरफ और तभी मेरी सहयात्री मनी औ और जितेन मुझे खोसते खोसते वहां तक आ गए थे, मुझे गमगीन देखकर जतिन कहने लगा, मैडम ये मेरे देश की आम जनता है, इन्हें तो आप कहीं भी देख लेंगी, आप इन्हें नहीं पहारों की संदर्ता को देखिए, जिसके लिए आप इतने पैसे खर्च करके आई है, तो मणी और जितेन जो है, फिर क्योंकि वो काफी वो कहते है, मैं मंत्र मुग्दसी होकर इन्हीं लोगों के बारे में सोचते सोचते, काफी जब आगे निकल गई थी, जहां पर उन्हें ये लोग मिले, तो वहाँ पर जितेन और मणी उनकी जो सहयात्री थी, उन् ये तो आप देश में कहीं भी देख लेंगी, लेकिन यहां आप पहाडों की सुंदरता देखने आई है, इतने पैसे खर्च करके आई है, तो आप पहाडों को देखिए, ये देश की आम जनता ही नहीं, जीवन के प्रती संतुलन भी है, ये वेस्ट एंड रिपेंग है, इ श्रम सुंदरियां किसी बात पर इस कदर खिल खिला कर हस पड़ी थी, कि जीवन लहरा उठा, और वैसारा खंडहर ताज महल बन गया, और वो कहती है, कि जब हम जीप की तरफ आगे बढ़ रहे थे, तो तभी वो सारी जो श्रम सुंदरियां थी, जो काम कर रही थी मैलाए या पर बता है कि वो आटे की तरह गुंदी हुई, सुंदर मुलायम उनके जो कोमल हाथ थे, कोमल शरी थे, अब वो कहती हैं कि वो श्रम सुंदरियां किसी बात पर वे इसकदर खिल खिला कर हस पड़ी, कि सारा जीवन जो है वो ठहर गया और सारा खंडहर ताज महल बन गय हम लगातार उचाईयों पर चड़ते जा रहे थे, अब लेकी का आगे बढ़ी और कहती हैं कि हम लगातार उचाईयों पर चड़ते जा रहे थे और जितेन बता रहा था कि अब हम हर मोड पर हेर पिन, बेल्ट लेंगे और तेजी से उचाई पर चड़ते जाएंगे हेर पिन बेल्ट के ठीक पहले एक पड़ाव पर देखा साथ आठ बर्ष की उम्र के धेर सारे पहाडी बच्चे स्कूल से लौट रहे हैं और हमसे लिफ्ट मांग रहे हैं जितेन ने बताया हर दिन 3.5-3 किलोमीटर की पहाडी चड़ाई चड़ कर ये बच्चे स्कूल जाते हैं तो क्या स्कूली बस नहीं मणि के पूछने पर जितेन हस पड़ा तो जो उनकी सहय यात्री थी मणि वो हसी कि क्या यहां पर स्कूल बस नहीं है तो वो कहता है जितेन म ये मैदानी नहीं पहाडी इलाका है, मैदान की तरह यहां कोई भी आपको चिकना बरवीला नहीं मिलेगा, यहां जीवन कठोर है, नीचे तराई में ले बेकर एक ही स्कूल है और दूर दूर से बच्चे उसी स्कूल में जाते हैं, और सिर्फ पढ़ते ही नहीं, इन में अध सारी गठर ढोते हैं और खुद मैने भी ढोए हैं, तो अब जितन बताता है पहाड के लोगों का संघर्ष, पहाड के बच्चों की जो महनत है, तो आप में से भी कई बच्चे जो है, वो बहुत ही ज्यादा दुर्गं छेतरों से स्कूलों में पढ़ाई करने आते होंगे, तो ये एक बहुत बड़ी बात है, कि वो बच्चे घर जाकर एक तो स्कूल में बहुत महनत करते हैं, तो आपके लिए तो ये एक और अच्छा सुनहरा मौका है कि आप ध्याले आ रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर बताया कि बच्चे स्कूल में तो आते ही है साथ में जब जब वो घर जाते हैं तो वो मवेशीयों को भी चराते हैं और अपनी माओं के साथ पानी भरते हैं जंगल से लकडि के भारी भारी गट्ठर डोते हैं और जितन कहता है ये सारे काम मैंने भी किये हैं, खत्रा अब धीरे धीरे बढ़ने लगा, रास्ते और भी संक्रे होते जा रहे थे, कई बार लगता जैसे रास्तों को इंच टेप से नाप कर एक जीत के जितना ही चोड़ा बनाया गया है, लेखिया कहती हैं कि आगे जो रास् कर बनाया हो कि इतनी जगे में जीप आजाएगी तो बस इतनी ही रोड काफी है, बनाया गया हो कि जरा भी संतुलन बिगडे और इंच भर भी जीप इधर उदर खिसके, तो हम सीधे घाटियों में, इन रास्तों पर जगे जगे लिखी चेतावनिया भी हमें खत्रों के प् कि पिर एक चेतावनी, वी केर, मैन एंटर अराउंड, मैन इटर अराउंड, पर हम हमें नर्भक्षी जानवर नहीं, दूद लेने वाले याक, दूद देने वाले याक दिखे, काले काले धेर सारे याक, पहाडी, पहाडों पर गिरती बर्फ से, प्रकर्तिक धंग से करने वाले घने घने बालों वाले याक, सूरज धलने लगा, हमने देखा कुछ पहाडी औरतें गायों को चरा कर वापस लोट रही थी, कुछ के सर पर लकडियों के भारी बरकम गठर थे, उपर आसमान, फिर धुंद और बादलों से घिरा हुआ था, उतरती संध्या में ज यानि की जो सिक्किमी परिधान था, उसे पहन कर चाई की पतियां तोड रही थी, और नदी की तरहे उफान लेता उनका यौवन और श्रम से दमता उनका गुलाबी चहरा, तो यहाँ पर सिक्किमी जो युवतियां हैं, उनके सौंदर को भी बहुत ही सुन्दर तरीके से य उन्होंने कहा कि वो जो युवतियां, चाई की पतियां जो तोड रही हैं, वो बहुत ही ज्यादा सुन्दर है, सिक्किमी परिधान उन्होंने पहने हैं, और अपने श्रम से उनका जो चहरा है वो गुलाबी होता जा रहा है, और एक युवति ने चटक लाल रंग का पढ़ी, इतना अधिक सौंदर्य मेरे लिए असाहिय था, तो उन्हों सिक्किमी महिलाओं में एक जो महिला थी, जिसने चटक लाल रंग का यहां पर बोकु पहन रखा था, यानि कि सिक्किमी परिधान पहन रखा था, तो लेखिका कहती हैं कि इस हरियाली के बीच सुर्ख लाल रंग का, जो उसने परिधान पहना था, और उसकी जो सुन्दर्ता थी, वो ऐसे लग रहा था, मानो डूप के सूरज की जो स्वर्निम सात्विक आभा है, वो कुछ इस कदर इंद्र धनुसी चटा बिखे रही थी, कि मंत्र मुग्दसी होकर, वो चीक लेखिका कहती है मैं चीक पड़ी और इतना अधिक सौंदर्य मेरे लिए सहन करना मुश्किल था, मैं उसको सहन नहीं कर पाई और मैं उसकी सुन्दर्ता देखकर चीक पड़ी, यूम्थांग पहुचने के लिए हमें रात भर लायूंग में पढ़ाव लेना था, गगन चुम्भी पहाड़ रही थी, उसी लायूंग में हम ठहरे थे, तिस्ता नदी के तीर पर बसे, लकडी के एक छोटे से घर में, मुहा धोकर में तुरंत ही तिस्ता नदी के किनारे बिखरे पत्थरों पर बैठ गई, सामने बहुत उपर से बहता जहरना, नीचे कल-कल बहती तिस्ता नदी में मि हावा बह रही थी, पेड़ पौधे, जूम रहे थे, गहरे बादलों की परतने चांद को धक रखा था और बाहर परिंदे और लोग अपने घरों को लोट रहे थे वातावरण में अद्भुच शांती थी, मंदिर की घंटियों सी, घुम्रों की रुण जुनाहट सी, आखे अनायास, भराई, ज्यान का नन्धासा, बोधिस्त तत्व जैसे भीतर उगने लगा वही सुक शांती और सुकून है जहां अखंडित संपूनता है जहां पेड, पौधे, पशु और आदमी सब अपनी अपनी लै ताल और गती में हैं हमारी पीडी ने प्रकरती की इस लै, ताल और गती से खिलवार कर अक्षम अपराद किया है और हिमाले अब मेरे लिए कविता नहीं दर्शन बन गया है तो कवित्री लेखिका ने इस पूरे पार्ट में, इस पूरे पार्ट में आप ये जो अंतिन यहां पर पंक्ती देख रहे हैं, इसमें उन्होंने एक बहुत ही ज्यादा महत्तु बात उन्होंने बताई है कि जो अभी तक जिस सौंदर्य का वो वर्णन करती भी आ रही है, जिस सौंदर्य के बारे में वो यहां पर अपने मन के भावों को व्यक्त करती भी आ रही है तो उस प्रकरती की इस लए से, इस ताल से, इस गती से खिलवाड करके आज के जो लोग हैं वो अक्षम अपराद कर रहे हैं यानि कि अक्षम में अपराद कर रहे हैं जिसकी कोई छमा नहीं है प्रकरती अपने पर किये गए अपराद को कभी छमा नहीं करती है वो बहुत सारे तरीके से हमको, आप देखते हैं कि शहरों में बहुत ही ज्यादा, हम बहुत ज्यादा चीजों का प्रियोग करते हैं, हमारे पास रेफ्रिजरेटर हैं, हमारे पास AC है, कूलर है, बहुत ही ज्यादा गाडियों का हम प्रियोग करते हैं, तो जो मैदानी छेतर कि जो एक हवा है वो अब सांस लेने योग भी नहीं बची है यानि कि इतना ज्यादा पॉल्यूशन इतना ज्यादा यहां पर्यावरन परदूशित हो चुका है और पहाडों पर भी जब हम लोग अक्सर घूमने जाते हैं अक्सर पिकनिक के लिए जाते हैं तो बहुत सारा जरबादी हम पहाडों की करते हैं अपने पेडों को काटते हैं अपने सुख संसाधनों को बढ़ाने के लिए अपने सुख साधनों को बढ़ाने के लिए तो ये जो प्रकृती की गती के साथ अच्छम खिलवार हम कर रहे हैं इसकी प्रकृती में कोई माफी नहीं है और ल अब लेक्षा कहती हैं कि मैं अंधेरा होने से पहले किसी तरह डगमगाती शिलाओं से यानि कि जो पत्थर थे और सिलाएं थी उनसे होकर नदी की धार तक पहुंची बहते पानी को मैंने अपनी अंजुली में भरा और अतीत भीतर धड़कने लगा स्मृति में कौन था? हमारे यहां जल को हाथ में लेकर संकल्प किया जाता है क्या संकल्प करूं? तो अब वो तिस्था नदी के जहां से तिस्था नदी का ऊद्गम स्थल है वहाँ तک वो पैदल-पैदल किनारे-किनारे पहुंच गई और उन्होंने अपनी अंजुली में वो जल भरा और वो कहती है कि मुझे वो सारी चीजें करके यानि कि अपनी अंजुली में जब मैंने जल भरा तो मेरे दिमाग में मेरा अतीत जो हमारी चीजें है वो धड़तने लगा और स्मृति में कौंधा यानि कि स्मृति में आया कि हमारे यहां जल को हाथ में लेकर संकल किया जाता है तो मैं क्या संकल्प करूं मैं संकल्प करने की स्थिति में नहीं थी भीतर एक ही प्रार्थना थी एक कमजोर व्यत्ती की प्रार्थना भीतर का सारा हला हल सारी तामसिक्ताएं बह जाएं इसी बहती धारा में रात धीरे धीरे गहराने लगी हेमाले ने काला कंब जितेन ने लकडी के बने खिलोने से उस छोटे से गेस्ट हाउस में गाने की तेज धुन पर जब अपने संगी साथियों के साथ नाचना शुरू किया तो देखते देखते एक आदिम रात्री की महक से परियों की कहानी सी मोहक वहरात महक उठी मस्ती और मादक्ता का ऐसा संक्रमन हुआ कि एक एक कर हम सभी सेलानी गोल गोल घेरा बना कर नाचने लगे तो अब यहाँ पर रात्री को उन्होंने जो जतिन जो था उसने बोन फायर वहाँ पर किया यानि कि लकडियां वहाँ पर इकटी की आग जलाई और उसके बाद गैस् सा जो खिलोने सा बना हुआ एक गाना बजाने का जो यद्र था उसके उन्होंने उसने गीत बजाये और सारे जो उनके साथी थे परियों कि कहाने सी मोहक वहरात महकुटी यानि कि अब लगा कि वहाँ पर कुछ लोग है और वो जैसे मानो परियों की कहानी चल रही हो ऐसी रात मोहक हो गई, सुन्दर हो गई और सभी लोगों का जो मन था वो मस्त हो गया, मादकता में चूर हो गया, यानि कि रित्य का नशा सब पर चड़ गया और ऐसा हुआ कि वो मात करते हुए जानदार नित्य प्रस्तुत किया, तो अब लेखिका कहती है कि जो मेरी पचास वर्षिय सहीली थी मनी, उसने कुमारियों को भी मात देते हुए, यानि कि जो यंग लड़किया थी, उनको भी मात देते हुए ऐसा जानदार नित्य प्रस्तुत किया, कि हम सब अवाक उसे देखते रह गए कितना आनंद भरा था उसके भीतर कहां से आता है इतना आता था इतना आनंद अब अगले दिन की बात क्याती हैं लायूंग की सुभ है बेहद शान्त और सुम्याथी तिस्ता नदी की शान्त धारा के समान ही कल-कल करती बहती हुई अधिकतर लोगों की जीविका का साधन पहाड़ी आलू धान की खेटी और दारू का व्यापार सुभे में अकेले ही टहल ने निकल गई थी मैंने उम्मीद की कि यहां कोई मुझे बर्फ मिलेगी पर अप्रेल के शुरुवाती महीनों में यहां बर्फ का एक कत्रा नहीं था यह धपी हम सी लेवल से 14,000 फिट की उचाई पर थे मैं बर्फ देखने के लिए बेचैन थी हम मैदानों से आए लोगों के लिए बर्फ से धके पहाड किसी जन्नत से कम नहीं होते हैं वहीं पर घूमते हुए एक सिक्किमी नवयुवक ने मुझे बताया कि प्रदूशन के चलते स्नोफॉल लगातार कम होती जा रही है पर यदि मैं कटाओं चली जाओं तो मुझे बहां शर्तिया बर्फ मिल जाएगी कटाओं यानि कि भारत का स्विजर लेंड तो यहां पर एक सिक्किमी नवयुवक था वो लेखिका को मिला और उसने कहा कि प्रदूशन के चलते स्नोफॉल है वो लगातार कम हो रहा है पर यदि मैं कटाओं चली जाओं तो महां मुझे शायल शर्तिया बर्फ मिल जाए कटाओं यानि कि भारत का स्विजर लेंड जिसको कहा जाता है कटाओं जो अभी तक टूरिस्ट स्पोर्ट बनने के नहीं बनने के कारण सुर्खियों में नहीं आया था देखे जहां भी टूरिस्ट स्पोर्ट बन जाएगा वो जगे फिस समाप्त हो जाती है खराब हो जाती है लोग जाते हैं लेकिन अपनी जो जिम्मेदारिया है अपने जो करतव्य है अप उन जगों के प्रती प्रकृती के प्रती उसको निभाने से चूक जाते हैं गलती कर जाते हैं और प्रकृती फिर उसी का बदला हम से लेती है और प्रकृती स्वरूप में था कटाओं जो लायूंग से 500 पेट उचाई पर था और करीब 2 घंटे का सफर था वे नव युवक मुझे मुझसे बतिया रहा था और उसकी घरवाली अपने छोटे से लकडी के घर से बाहर हमें उत्सुकता पूर्वक देख रही थी तभी गाई ने आकर बाहर थेले में रखा उसका महुआ यानि कि गुडुप कर लिया मीथी जड़किया देकर उसने गाई को भगा दिया और उम्मीद आवेश और उत्तेजना के साथ अब हमारा सफर कटाओं की ओर कटाओं रास्त का रास्ता और खतरनाक था उस पर धुंद और बारिश जटेन लगभग अनदाज से गाड़ी चला रहा था जो जितेन था वो लगबग अंदाजे से गाड़ी चला रहा था क्योंकि वो रास्ता और भी ज्यादा खतरनाक था पहाड, पेड, आकाश, घाटियां सब बादलों की परत, सब कुछ बादल में था बादलों को चीर कर निकलती हमारी जीप, खतरनाक रास्तों के एहसास ने हमें मौन कर दिया था और उस बारिश, उस पर बारिश, एक चूक और खला तो आज का जो हमारा सेशन था, इसमें हमने लेखिका के जो सिक्किम, यात्रा जो थी, उसमें बहुत ही सारी नई चीज़ें, सीखी की किस तरह जो यात्रियों ने जो पिक्निक स्पॉर्ट बनाकर जो पहाडी छेत्र हैं, उन्हें भी किस तरह से बरबाद कर दिया है, उन्हें भी किस तरह से खराब कर दिया है, तो ये सभी लोगों से एक यहां पर बहुत ही जादा अनुरोध है कि कोई भी कहीं पर भी अगर जाता है तो अपनी जिम्मेदारियों को समझे अपना जो दायत्व है प्रकृति के प्रती अपना जो दायत्व है अपने देश के प्रती उसको समझे उसको निभाए और प्रकृति में जो संतुलन है इसको बनाए रखने में सहायक बने तो आज का सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है हम continue करेंगे इस topic को अपने next session में तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन शुभ हो